और इसी खबर पर आपको बता दें, दिल्ली वासियों की जो समस्या है वो फिलहाल दिल्ली तक सीमित है। इसी पर चर्चा के लिए हमारे साथ मेहमान भी जुड़ गए। आपको बता दें, राजीव भारद्वाज जी हैं, पब्लिक सर्वेंट हैं, हमारे साथ जुड़े हैं। साथ ही साथ स्वप्निल श्रीवास्तव जी हैं, एडवोकेट हैं, और Tanvir Zafar Ali जी हैं, रिटायर्ड आईएएस ऑफिसर। आप तीनों का बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए। राजीव जी, सबसे पहले मैं आपसे पूछना चाहूंगी कि लोगों के हक के लिए, लोगों के अधिकार के लिए और लोगों की सुविधा और उनकी सुरक्षित वो रहें, उसके लिए कानून बनाए जाते हैं। लेकिन दिल्ली परिवहन विभाग द्वारा ये जो कुछ भी किया गया, हालांकि Delhi High Court का आदेश आया कि तीन महीने के भीतर जो पिछले तीन महीने में गाड़ियां उठाई गई थी उन्हें वापस किया जाए, लेकिन सवाल यही उठता है कि जिन अधिकारियों द्वारा ये किया गया उन पर क्या कार्रवाई होगी?
श्वेता जी, ऐसा है, भारत ये जो स्क्रैपिंग का पॉलिसी है वो अंडर लॉ वैलिड है। अब प्रश्न उठता है कि all the good intention of the government, there is a big mismatch between the government intention and the action of the administration. अब क्या सारे एक्शन गलत हैं, यह भी कहना गलत होगा, लेकिन ये लॉ को इंप्लीमेंट करने के आर में जो मिसमैच हुआ है, जो खुद लॉ बना दिए हैं, वो एक बहुत गलत एस्पेक्ट है जिसकी वजह से बहुत परेशानियां झेलनी पड़ी है नागरिकों को। तो यो ये एक्शन किस वजह से हुआ, कहाँ हुआ और दोनों को सही एक्शन के साथ गलत गलत एक्शन को किसने मिक्स किया, ये एक जांच का विषय है। तो ये बिना बिना जांच का हम भी कंक्लूजन पे आ जाएं कि सारे अधिकारी भ्रष्ट थे या सारे अधिकारी मिले हुए थे, ये भी गलत होगा। तो जिस तरह अभी ये हाईकोर्ट के इंटरवेंशन से अब अब तक यहाँ तक हम लोग पहुंचे हैं, तो इसकी एक निष्पक्ष जांच होने के बाद ही पता चलेगा कि ये हुआ क्यों, किसने एनजीटी के लॉ को मिसरिप्रेजेंट किया, जो कि एक ऑब्जर्वेशन जो कि न्यूज़पेपर से मिल रहा है कि हाईकोर्ट ने भी दिया है कि that was not the intention of the NGT, it it is being manipulated.
जी।
तो ये किसने किया मैनिपुलेशन, किस पर्पस के लिए किया, किसके साथ मिला हुआ था, ये करने से किसको फायदा पहुंचाया गया, ये चार बिंदु है जो कि हम लोग सस्पिशन रेज कर रहे हैं। As as a citizen we are raising suspicion, लेकिन अब ये ये सरकार की दायित्व बन रही है कि सस्पिशन को इन्वेस्टिगेट करे और देखे कि इसमें कितनी सच्चाई है और इसका एविडेंस क्या क्या है।
हम्म
उस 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 उसके बाद हम लोग इस निष्कर्ष पर पहुंचेंगे कि वास्तव में कहाँ गलतियां हुई, किसने गलती की और वेदर वो गलती इंटेंशनल था या डिपार्टमेंटल था, वो देखना पड़ेगा।
जी जी बिल्कुल, गलती तो हुई है और साफ तौर पर कोर्ट द्वारा भी जिस तरीके से कहा गया कि एनजीटी का जो ऑर्डर था उसे सही तरीके से समझ ही नहीं सके, यानी समझ पर भी सवाल उठ रहा है। स्वप्निल जी, आपसे मैं जानना चाहूंगी कि जिस तरीके से दिल्ली सरकार के अधिकारियों द्वारा ये कृत्य किया गया, क्या लगता है कब उन्हें जवाबदेह ठहराया जाएगा? जो कुछ भी उन्होंने किया, जिस तरीके से बिना किसी पूर्व सूचना के गाड़ियों को उठा ले जाना, लोगों को पता नहीं चल रहा है, घर के बाहर गाड़ी खड़ी है, उठा के लेके चले गए, स्क्रैप कर दिया, फिर जहां स्क्रैप हो रही है वहां से उन्हें फोन कॉल आ रहा है। तो हमारा सीधा और सटीक सवाल है कि आखिर कब उन बाबुओं पर एक्शन लिया जाएगा और बड़ी कार्रवाई होगी?
हमारी जो व्हीकल स्क्रैपिंग पॉलिसी है वो साफ शब्दों में ये कहती है कि अगर आपकी गाड़ी के पंद्रह साल हो गए अगर वो पेट्रोल की गाड़ी है, और दस साल हो गए अगर वो डीजल की गाड़ी है, तो आप उस गाड़ी को नंबर वन चला नहीं सकते, नंबर टू किसी भी पब्लिक स्पेस में पार्क नहीं कर सकते। तो अभी कल जस्टिस प्रतीक जलान ने जो जजमेंट दिया है उसमें उन्होंने सिर्फ इसी चीज पे फोकस किया है कि अगर गाड़ियों को लोगों ने प्राइवेट जगह पे रखा हुआ है तो उसको बिना नोटिस के उठाने का कोई मतलब नहीं बनता। दूसरी चीज जो Delhi High Court के जजमेंट में आई है वो ये है कि जो भी व्हीकल ओनर्स हैं, जो भी गाड़ियों के मालिक हैं, वो एक अंडरटेकिंग देंगे कि ये जो गाड़ियां जिनके पंद्रह साल दस साल पूरे हो गए हैं वो उन्हें पब्लिक स्पेस में नहीं पार्क करेंगे, प्राइवेट स्पेस में पार्क करेंगे। और अगर इस चीज का उल्लंघन होता है तो कोर्ट के, कोर्ट से उनके खिलाफ कार्रवाई करी जा सकती। अब जहां तक रही बात डिपार्टमेंट की कि किसकी गलती है और क्या हो सकता है, तो मैं जून 2023 की एक बात करता हूं जब दिल्ली में एमसीडी के कुछ ऑफिशियल्स के खिलाफ एफआईआर तक दर्ज हो गई थी चोरी के चार्जेस के अंडर। मगर मैं सहमत हूं अपने को panellist से जो ये कहते हैं कि हमें इन्वेस्टिगेट करने की बिल्कुल जरूरत है। कई अखबार में आर्टिकल्स छप रहे हैं कि यहाँ पे स्क्रैपिंग माफिया का खूब चलन चल रहा है दिल्ली में, कि एमसीडी के ऑफिशियल्स और इन माफिया का साठगांठ है जहां पे ये गाड़ियां उठा के ले जाते हैं और लोगों को एक्सटॉर्ट करते हैं इन गाड़ियों को वापस करने के लिए। मगर it's absolutely right that suspicion can not take place of evidence, और इस पे कड़ी कार्रवाई होनी चाहिए ताकि इस मुद्दे के बिल्कुल क्रक्स तक हम जा सकें।
जी बिल्कुल। तनवीर जी, आपसे भी जानना चाहूंगी कि गलती तो हुई है कहीं ना कहीं, लेकिन अकाउंटेबिलिटी भी बनती है जिसके द्वारा ये गलती की गई है। डे फर्स्ट से पहला कदम ही गलत उठाया गया, किस तरीके से नया एनजीटी का जो आदेश है उसे सही तरीके से नहीं समझा गया, फिर लोगों को सूचना नहीं दी जा रही है, गाड़ियों को उठा ले जा रहे हो, भाई पंद्रह साल पुरानी गाड़ी हो गई ले जाइए आप, लेकिन एटलीस्ट लोगों को इन्फॉर्म तो कीजिए। तो क्या लगता है जिन बाबुओं द्वारा ये एक्टिविटी की गई, चाहे जिसकी मिली भगत रही हो, अकाउंटेबिलिटी उनकी बनती है, किस हिसाब से उन्हें दंडित किया जाना चाहिए और कब जवाबदेह तय होगा?
देखिए, जो जजमेंट आया है उसमें जस्टिस प्रतीक जलान ने यह भी कहा है कि दिल्ली सरकार को एक कंसोलिडेटेड पॉलिसी बनाना चाहिए कि किस तरह से इन गाड़ियों को ट्रीट किया जाए।
मिस्टर
तो मुझे उम्मीद है कि जो अकाउंटेबिलिटी की आप बात कर रही हैं, ये पॉलिसी जब भी तैयार होती है उसमें प्रोविजंस होंगे जिससे लोगों को, Errant Officers को अकाउंटेबल बनाया जा सके।
जी
तो श्वेता जी।
जी तनवीर जी, मेरा ये सवाल आपसे ही था, स्वप्निल जी ने भी इस पर जवाब दे दिया, आपसे चाहूँगी कि आप अपनी प्रतिक्रिया दें।
हाँ?
हाँ, ये अभी स्वप्निल जी और भारद्वाज साहब ने जो उसके लीगल एस्पेक्ट्स हैं उन पे बहुत अच्छी तरह डिटेल में इस पे बोले हैं। मेरा सिर्फ ये कहना है एज एन एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिसर कि जो भले ही वो एनजीटी को मिस इंटरप्रेट किया गया, भले ही गलत वो बनाया गया, वो एक अलग पार्ट है, मगर इस तरह से गाड़ियाँ घर से उठाना इट्स अ क्रिमिनल एक्ट। आप कैसे किसी घर से, ये तो चोरी है ना, इस पे तो आपको थेफ्ट का मुकदमा कायम कराना चाहिए, एफआईआर करानी चाहिए। दिस इज नो वे। आप वो गाड़ी अगर आपको सड़क पे चलती हुई दिख जाए तब आपको उसको सीज करने का राइट है। जैसे कि जजमेंट में कहा गया है, अगर वो आपके घर में प्राइवेट स्पेस पे खड़ी हुई है तो आपको उसमें क्या परेशानी है। अव्वल तो ये लॉ ही बड़ा इलॉजिकल है, आई कैंट अंडरस्टैंड। मैं अमेरिका जाता रहता हूँ, वहाँ मैं देखता हूँ चालीस चालीस साल पुरानी गाड़ियाँ चल रही हैं, पचास पचास साल, वहाँ कोई रिस्ट्रिक्शन ही नहीं है। वो ठीक है, बात अलग है कि it's a very big country, हमारा कंट्री छोटा है, मगर ये पॉलिसी भी इम्प्लीमेंट करने के लिए एक तरीका होता है, सरकारी अमले को एक नियम का पालन करना होता है। ऐसे नहीं कि आप जाके घर से चुपचाप उठा के ले जाएँ, उसमें आपकी सब किए धरे पानी फिर जाता है, आपकी इंटेंशन जो है वो खराब हो जाती है, बदनामी होती है।
जी।
और ऐसा जिस जिसके साथ हुआ है उनके साथ कंपनसेशन मिलना चाहिए, तो इसमें फौरन रोक लगनी चाहिए।
जी बिल्कुल, आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया इन तमाम जानकारी के लिए। और इस पर रोक लगनी चाहिए क्योंकि बिना पूर्व सूचना के लोगों की पुरानी गाड़ियों को उठा ले जाना ये किसी भी तरीके से सराहनीय कदम नहीं ठहराया जा रहा है। फिलहाल शायद इसीलिए mirror now लगातार आपकी इसी परेशानी को, दिल्ली वासियों की इसी परेशानी पर बड़ी कवरेज भी कर रहा है।